Hey guys, what's up, क्या हाल चाल? This is CA Nikunj Goenka, your tax mentor, and yes, आपको याद दिला देता हूं कि मैं मुंबई 29 अक्टूबर को आ रहा हूं आपके शहर में और आपको मिस नहीं करना है सर। 29 अक्टूबर को सुपर 50 मैराथन लेने वाला हूं मैं, टैक्स मैराथन लाइव मुंबई में, और आप लोग से मिलने के लिए आ रहा हूं सर, जहां पे जबरदस्त तरीके से हम लोग क्वेश्चन आंसर्स प्रैक्टिस करने वाले हैं। इंपॉर्टेंट चैप्टर्स का मैराथन होगा सर, रिफ्रेशमेंट्स होगा, वेलकम किट दिया जाएगा, पेन, प्रिंटेड नोट्स सब कुछ आपको दिया जाएगा। खूब मस्ती करेंगे और आप लोग के साथ वेन्यू बहुत जल्दी डिस्क्लोज हो जाएगा। लेकिन उसके पहले बेटा आपको एक सिंपल रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा, so that we come to know कि आप कितने स्टूडेंट्स हो जो ये सेमिनार में, ये मैराथन में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं। तो प्लीज फटाफट google form भर देना जो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, सो दैट सारे Mumbai students as well as Mumbai के आसपास जो भी स्टूडेंट्स रहे, रहते हैं और C S C S C M A inter और फाइनल का एग्जामिनेशन कमिंग टर्म में दे रहे हैं, तो जरूर से आप लोग को ये जो मीटअप है प्लस ये जो सेमिनार मैराथन जो मैं आप लोग के लिए ऑर्गेनाइज कर रहा हूं, जरूर से अटेंड करना, बिकॉज ये लाइफ चेंजिंग सेमिनार आप लोग के लिए होने वाला है सर। सर आज का जो वीडियो का टॉपिक है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने ना फॉर्म का लिंक दे दिया है, फटाफट आप रजिस्ट्रेशन करवा लेना सर। आज का जो टॉपिक है मेरा इस वीडियो का वो है सर सीएमए एग्जामिनेशंस की। अगर आप एग्जामिनेशंस में अभी फोकस नहीं कर पा रहे हैं या फिर आप बहुत डिमोटिवेटेड हो गए हैं, तो अभी आप इससे किस तरीके से बाहर आ सकते हैं। तो this video I am making for all my CMA students, specially जिनका रिजल्ट इस बार पॉजिटिव नहीं आया और वो अभी फिर भी नेगेटिव माइंडसेट के साथ पढ़ाई कर रहे हैं कि दिसंबर में मुझे पता नहीं मेरा फेट क्या होगा, दिसंबर में मुझे पता नहीं कि what I am going to do, but आप पढ़े जा रहे हो, बस आप किसी भी तरह से पढ़े जा रहे हो, आप अपने आप को you know एक होता है ना, बस करे जा रहे हैं करे जा रहे हैं और सोच ही नहीं रहे हैं कि हम क्या कर रहे हैं, वो सही कर रहे हैं कि नहीं कर रहे, वो भी हम नहीं सोच रहे हैं, और इसी वजह से आप डिमोटिवेटेड हो और आप फोकस नहीं कर पा रहे हो पढ़ाई में। गाइस दो चार बात बोलना चाहूंगा, ध्यान से अगर ये वीडियो देखेंगे विदाउट एनी डिस्ट्रैक्शंस तो ही आपको वीडियो हेल्पफुल है, वरना ये वीडियो बंद करके प्लीज आप चले जाइए। Not able to motivate yourself, मैं आपको बताता हूं, अगर आप अपने आप को मोटिवेट नहीं कर पा रहे हो, मतलब आप बेसिकली खुद से मोटिवेशन क्रिएट अपने लिए नहीं कर पा रहे हो, आप सेल्फ मोटिवेटेड फील नहीं कर पा रहे हो, तो प्लीज आप अपने पेरेंट्स के साथ बैठिए, आप अपने एल्डर्स के साथ बैठिए, या फिर उन दोस्तों से बात करिए जो आपके से पॉजिटिव बात करे। नेगेटिविटी से प्लीज दूर हो जाइए, दूर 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 तक नेगेटिव लोगों से बात मत करिए, चाहे वो आपके फैमिली मेंबर क्यों ना हो, उनसे एक डिस्टेंस मेंटेन कर लीजिए जो आपसे खाली नेगेटिव बात कर रहा है कि यार एग्जामिनेशन तो कैसा हुआ, अब पता नहीं क्या होगा, और आपके दिमाग में एक नेगेटिविटी क्रिएट हो रही है, टेंशन का माहौल आपके दिमाग में वो अगर क्रिएट कर रहा है तो उनसे दूर हो जाइए। आपको भी खाली पॉजिटिव रहना और पॉजिटिव ही सोचना है, क्योंकि आप अगर पॉजिटिव नहीं सोचोगे, पॉजिटिव नहीं रहोगे, तो आपके साथ भी पॉजिटिव कभी जिंदगी में नहीं हो सकता। This is the golden rule of life.
तो अभी एग्जामिनेशन है, अपने को अभी, अपने को अभी, अपने को रिलैक्स करना है, कूल होना है और जो भी हम पढ़ रहे हैं उस पर बिलीव रखना है कि हम जो पढ़ेंगे एग्जामिनेशन वाले दिन हमें वो याद रहेगा। ठीक है, एक प्रॉपर प्लानिंग करके हमें पढ़ाई करनी है कि ये सब्जेक्ट्स जो भी हम पढ़ रहे हैं कि हमें उसको कब तक कंप्लीट करना है, उसके बाद कौन से सब्जेक्ट स्टार्ट कर रहे हैं, ये सब प्लानिंग आपका प्रॉपर तरीके से प्लानिंग प्लान होना चाहिए। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हैं जो अभी भी क्लासेस कर रहे हैं, क्लासेस कर रहे हैं और क्लासेस करने के बाद उनकी कोई प्लानिंग नहीं है कि वो क्या करने वाले हैं। तो ये आपको पहले से ही पूरा का पूरा दिसंबर 10 दिसंबर से आपका एग्जाम स्टार्ट हो रहा है, तो पहला 3 4 5 दिन तो आप लोग का फर्स्ट एग्जामिनेशन के पेपर में ही चला जाएगा। उसके पहले से ही जो करना प्लान स्टार्ट करना कि तब तक तुम क्या करने वाले हो, तुम अक्टूबर में अपना क्लासेस कंप्लीट करने वाले हो, उसके बाद तुम्हारा जो भी सब्जेक्ट बचा हुआ है तुम उसको रिविजन कैसे करोगे, किस ऑर्डर में करोगे, कहाँ से रिसोर्सेज यूज करोगे, वो सब प्लानिंग करनी पड़ेगी। प्लानिंग नहीं करोगे तो एग्जीक्यूट नहीं हो पाएगा, आपको पहले प्लानिंग करनी पड़ेगी। मोटिवेशन कैसे आएगा बेटा? मोटिवेशन इसी बात से आ सकता है, बहुत ही कम बच्चे पास होते हैं और वो जो कम बच्चे पास होते हैं उसी में से, उसी में आपको भी अपना नाम लेकर आना है। जिस दिन आप पास होंगे, just imagine the happiness, just imagine the smile on the face of your parents, of your relatives. जो भी आपके शुभचिंतक है वो कितने खुश होंगे आपके रिजल्ट को देखकर। वो स्माइल, वो हैप्पीनेस के लिए वो मोटिवेशन से कम नहीं है बेटा, वो मोटिवेशन से कम नहीं है कि मैं आज मोटिवेट हो जाऊं कि मेरे को उस स्माइल के लिए, उस फेस में हैप्पीनेस लाने के लिए अपने माता पिता के लिए जिन्होंने कड़ी से कड़ी मेहनत की है, अच्छे से अच्छे जगह से आपको स्कूलिंग कराई है, उसके बाद आपको बहुत से अच्छे से अच्छे जगह पे आपको कॉलेज में दाखिला करवाया है। ये प्रोफेशनल कोर्स है, ये आपने खुद अपने मर्जी से चुना है और आपको ये रिजल्ट दिखाना पड़ेगा, ये रिजल्ट से आपको दिखाना पड़ेगा कि आप कर सकते हो बेटा, एंड जेन्युइनली आप कर सकते हो। ऐसा कुछ चीज नहीं है दुनिया में जो आप नहीं कर सकते हो, अगर आप ठान लो तो आप सब कुछ कर सकते हो। It's just that you have to be determined, but अपने कोई डिटरमाइंड होते नहीं है। आज मैं आपको बोल दिया, आप बहुत आज मोटिवेट हो जाओगे, बट कल, कल आप फिर से डिमोटिवेट हो जाओगे, फिर आप सोचोगे नहीं यार, क्योंकि ये क्या ना अपने बॉडी में एक हार्मोन है जो जनरेट हो रहा है आपकी बॉडी में अंदर। अभी हार्मोन जनरेट हो गया पॉजिटिविटी का, नहीं सर हम पॉजिटिव हो गए, कल फिर से क्या होगा, हम नेगेटिव हो जाएँगे। तो ये जो चीज है ये मानसिक संतुलन है, it's an imbalance which you need to create inside yourself. मतलब बेसिकली इंबैलेंस को हटाने के लिए जो प्रिवेंटिव मेजर है वो आपको अंदर से खुद से सेल्फ जनरेट करना पड़ेगा, कोई भी रेडीमेड परोस के आपको नहीं दे सकता। मैक्सिमम हम टीचर्स क्या कर सकते हैं कि आपके लिए डेली यूट्यूब पे आके आपको मोटिवेट कर सकते हैं, बट अल्टीमेटली गाइज इससे काम नहीं बनेगी। मैं आपको मोटिवेट आज कर दूँगा, मैं कल दोबारा नहीं आऊंगा, मैं आपको नहीं आ पाऊंगा, मेरे लिए पॉसिबल नहीं है क्योंकि मेरी क्लासेस भी है, मेरे बहुत बाकी सेशंस भी चलते हैं। बट बट, बट अगर आप खुद से सेल्फ मोटिवेटेड होंगे तो उससे बेस्ट कुछ नहीं है सर। आप प्लीज गाइज अपना पढ़ाई पे ध्यान दीजिए, रिवीजन पे ध्यान दीजिए और खाली पेपर पे पेपर सॉल्व करिए। आपको अभी जितना ज्यादा मॉक टेस्ट पेपर सॉल्व करेंगे उतना ज्यादा आपके लिए बेटर होगा। लेट मी टेल यू, आप जितना ज्यादा मॉक टेस्ट पेपर सॉल्व करेंगे उतना ज्यादा आपके लिए बेटर होगा। आप ये चीज ज्यादा से ज्यादा सॉल्व करिए, तभी जाके आपको ये जो है आपकी टारगेट अचीव होगी guys. Next, I am not able to focus. बहुत सारे स्टूडेंट होते हैं सर हम पढ़ने तो बैठते हैं बट पता नहीं जब हम पढ़ने बैठते हैं ना तो हम फोकस नहीं कर पाते। We are actually not able to focus कि हमें पढ़ाई करते समय हमको लगता है कि हम चार घंटा में पढ़ लेंगे, बट वो चार घंटा का चीज है ना आठ घंटा लग जाता है, नौ घंटा लग जाता है और फिर हमारा माइंड डिस्टर्ब हो जाता है और हमारा फोकस आउट ऑफ ट्रैक चला जाता है। या फोकस करते करते, पढ़ाई करते करते हम सेलफोन्स देखते हैं, हम यूट्यूब देखने लग जाते हैं, कोई बच्चा टेलीग्राम की अरे ये नोट्स देखा कि नहीं, ये इंपॉर्टेंट चैप्टर्स ये देख ले, फिर हम हमारे कोई डिस्ट्रैक्शंस आ जाती है, हमारे को कोई कॉल आ जाता है कि हमको ये टॉपिक समझा दो। देखो बेटा मैं आपको सही बताऊं, आप यूट्यूब देखना बंद कर दीजिए। मैं आपको बोल रहा हूं सर आप क्या बात कर रहे हैं? यस, अगर आप मैं, मैं मेरे को देखिए, मैं उन, मैं एकदम फैक्ट बोलने वाला आदमी हूं और मैं टू दी पॉइंट बात करता हूं। अगर आप एग्जाम के डेढ़ महीना दो महीना पहले, ठीक है, एक ऐसे स्टूडेंट हो जिन्होंने अपना सारा क्लासेस कंप्लीट कर लिया है, जो खुद से रिवाइज कर रहा है, मैराथन देखना है, जिन जिन टीचर से पढ़ाई किया उनका मैराथन देख रहा है या रिवीजन देख रहा है, या कोई सब्जेक्ट आपको बहुत अच्छा लग गया किसी टीचर का टीचिंग स्टाइल, तो वो आप उनको फॉलो कर लिए, उनका मैराथन देख लिए, वो बात अलग है। उसके अलावा आपको यूट्यूब पे कोई टाइम स्पेंड नहीं करना चाहिए। देखिए टैक्सेशन हो या कोई भी सब्जेक्ट हो, अगर आप करते हो नहीं टैक्सेशन में मैंने इन टीचर का भी, इन टीचर का भी, इन टीचर का भी मैराथन देख लिया, ऐसे नहीं होता है सर। कॉस्ट एफएम में इन टीचर का भी, इन टीचर का भी मैराथन देख लिया, ऐसे नहीं होता है सर। आपको थोड़ा सा ना दिमाग लगा के काम करना पड़ेगा, भेड़ चाल में हर्ड मेंटालिटी वाला काम मत करिए। You need to be respectful that you have a limited time. आपको टाइम देना नहीं, कम है। अभी जैसे विनर्स बैच चल रहा है, मैं विनर्स बैच क्यों लाया उन बच्चों के लिए, वो भी रिजल्ट अनाउंस के बाद क्यों लाया सर? क्योंकि मेरे को उन बच्चों को हेल्प करना है जो रिजल्ट एक्चुअली इस बार क्लियर नहीं कर पाए। तो जिनको भी डायरेक्ट टैक्स इनडायरेक्ट टैक्स में प्रॉब्लम है वो विनर्स बैच में अटेंड कर रहे हैं। मैंने एक टाइम फिक्स कर दिया, रात को आठ बजे से साढ़े नौ के बीच तक आपका विनर्स बैच चलेगा। चैप्टर मैं बता देता हूं, अगर आपको इस चैप्टर में प्रॉब्लम है आप विनर्स बैच में अटेंड करिए, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी सर। मैंने विनर्स बैच का पर्पस डिफाइन कर दिया। तो ये आपका एक शेड्यूल चल रहा है। तो वैसे आपको अगर ऐसा कोई सेशन दिख रहा है तो वही करिए, वरना यूट्यूब पे प्लीज अपना टाइम स्पेंड मत करिए, प्लीज स्क्रॉल मत करिए, रील्स मत देखिए, शॉर्ट्स देख रहे हैं उसमें पूरा का पूरा टाइम आपका चला जाएगा। आपको अपना सेल्फ स्टडी करना है, आपको सेल्फ स्टडी करना है, पेपर पे पेपर प्रैक्टिस करते रहिए, इतना करिए कि आपका हाथ दुखने लग जाए।
इंश्योर करिए कि जो सब्जेक्ट आप कर रहे हो उसमें आप सही रिसोर्सेज यूज कर रहे हो और आप उस डेप्थ तक जा रहे हो, आप अपने टीचर के हिसाब से जो भी उन्होंने गाइडेंस दी है उस टीचर के गाइडेंस को फॉलो कर रहे हो। फोकस नहीं हटेगा अगर आप जब आप पढ़ाई कर रहे हो तो आपके दिमाग में एक ही चीज है, सेल्फ स्टडी। आपके दिमाग में एक ही चीज है क्या, कि मुझे एग्जाम पास करना है। आपके दिमाग में एक ही चीज है कि मुझे इस बार ही एग्जाम पास करना है। आपके दिमाग में एक ही चीज है कि मैं एग्जाम पास करूंगा अच्छे नंबर से, तब जाके आप फोकस कर पाएंगे। लेकिन हमारा फोकस क्यों डाइवर्ट होता है? बिकॉज हम एक बार में बहुत चीज करने का कोशिश करते हैं, ये भी कर लेते हैं, यूट्यूब भी कर लेते हैं, मैराथन भी देख लेते हैं, मिशन भी देख लेते हैं, पेपर भी सॉल्व कर लेते हैं, ये सब्जेक्ट भी कर लेते हैं, वो सब्जेक्ट भी कर लेते हैं, चार पांच सब्जेक्ट कर लेते हैं। एक दिन में तीन सब्जेक्ट से ज्यादा आपको नहीं करनी चाहिए, आपको तीन सब्जेक्ट से ज्यादा एक दिन में नहीं करनी चाहिए, मैक्सिमम थ्री सब्जेक्ट्स। कोई बच्चे देखता हूं चार पांच सब्जेक्ट करते रहते हैं, नहीं, आपका माइंड इतना रिकलेक्ट नहीं कर पाएगा। आपको दो सब्जेक्ट करना चाहिए, मैक्स टू मैक्स थ्री सब्जेक्ट्स, और डेली आपको करना चाहिए। और एक बार जब आपको लगे कि नहीं मेरा अच्छा पार्ट हो गया एक सब्जेक्ट में, तो फिर आप वो दूसरा सब्जेक्ट में उसको अल-, अल-, अगले दिन जो है वो दूसरा सब्जेक्ट आप टेकअप करिए। राइटिंग प्रैक्टिस करना बहुत जरूरी है। लेट मी टेल यू, बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जिनका मैं देखता हूं कि उनका राइटिंग में ही मेन मार्क्स कटता है, उनको नॉलेज उनको पूरा है, उनका अगर ये वाइवा टेस्ट ले लेते तो बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं, बट उनको नॉलेज पूरा है, बट वो इसके वजह से नहीं कर पाते। तो गाइज आई बिलीव दैट अगर आप इस चीज को बहुत अच्छे से फॉलो करोगे तो आप वेरी ऑनेस्टली मैं आपको बता रहा हूं कि आप फोकस आपकी डाइवर्ट नहीं होगी और आप बहुत अच्छे से एग्जामिनेशन क्लियर कर पाओगे। Guys let me tell you, मेरे एंड से मैं सब कुछ आपके लिए बेस्ट कर रहा हूं। अभी कमिंग मैं मुंबई भी आ रहा हूं, उसके बाद अगले, अ, आफ्टर दिवाली मैं प्लान कर रहा हूं दूसरे सिटीज भी जाने का, और वहां पे मैं बच्चों को मोटिवेट करूंगा। टॉप लेवल 50-60 क्वेश्चन जो मुझे लगता है एग्जामिनेशन नियर आ रहा है, एग्जाम रेडी कराने के लिए मेरा बेसिकली पर्पस है। ये जो भी क्लासेस हो रही है ये सब आप लोग को दिया भी जा रहा है, लाइव स्ट्रीमिंग भी होगा। प्लस मैं अब आपको एक चीज बता रहा हूँ, डेली आठ बजे मैं लाइव आ रहा हूँ अपने यूट्यूब चैनल पे, जहां पे मैं आपको विनर्स बैच करवा रहा हूँ। इनकम टैक्स का पहले हो रहा है, फिर हम लोग आईडीटी का भी कवर करेंगे, जिसमें इंटर एंड फाइनल स्टूडेंट्स दोनों के लिए कवर कराया जाएगा। तो मेरे से जितना हो सक रहा है मैं गाइस हंड्रेड से हंड्रेड क्या टू हंड्रेड परसेंट कर रहा हूँ। आपकी बारी है कि आपको भी अपना माइंड को चैनलाइज करके प्रॉपर तरीके से प्लान करके चलाना पड़ेगा। आप किसी के अंडर में आके कंट्रोल्ड वे में मत काम करिए, आप अपना भी माइंड यूज करिए, आपको अपना भी माइंड चलाना है और करेक्ट डायरेक्शन में सोचिए। Trust me, you will do wonders in your examination. और प्लीज थोड़ा सा भी नेगेटिविटी अपने दिमाग में मत आने दो, थोड़ा सा कूल भी हो, थोड़ा रिलैक्स भी करो, खाली दिन भर पढ़ाई पढ़ाई मत करो, थोड़ा सा बीच बीच में फ्रीक्वेंट ब्रेक्स लिया करिए। ट्रस्ट मी, देखो आपका फोकस कभी हटेगा नहीं। बीच बीच में ब्रेक लिया करिए। जब मील्स होता है, मील्स में तो आप ब्रेक ले लेते हैं, लेकिन उसके बीच में भी, जैसे मान लो एक दो मील के बीच में भी एक ब्रेक चाहिए होता है, लंच और स्नैक्स के बीच में एक ब्रेक चाहिए होता है, स्नैक्स और डिनर के बीच में भी एक ब्रेक चाहिए होता है। वो ब्रेक क्या ना बहुत ज्यादा एक तो एक्सेलरेट करता है आपका efficiency. So you should definitely do all this things, trust me, बहुत आपको मजा आएगा। एंड नहीं, नहीं, नहीं कर सकते आप। आप जितना ही वीडियो देख लीजिए, जितना भी आप मोटिवेशनल गुरुज का वीडियो देख लीजिए, आप एक दिन मोटिवेटेड रहेंगे, अगले दिन आप फिर से डिमोटिवेट हो जाएंगे। तो you are the only person who can keep yourself motivated. ठीक है, thank you so much. Hope so आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। शेयर करिए अपने दोस्तों तक ताकि आप भी पॉजिटिविटी स्प्रेड कर सके, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना अगर नहीं किया, and press the bell icon button to get all the real time updates. Thank you so much, bye bye.